नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि एयरपोर्ट में आ चुकी है बिल्कुल सीधी भर्ती। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एयरपोर्ट सीधी भर्ती 2022 के बारे में, जिसकी नई भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है। दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि एयरपोर्ट की इस भर्ती के लिए आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होने वाली है, क्योंकि यह जो भर्ती है बिना परीक्षा के बिल्कुल सीधी भर्ती है। और दसवीं कक्षा से लेकर के बारहवीं कक्षा और ग्रेजुएट पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों संपूर्ण भर्ती की जानकारी हम आपको देंगे और सबसे पहले आपको बता दें कि एयरपोर्ट की ये जो भर्ती है सरकारी नौकरी है, गवर्नमेंट जॉब है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि बिना परीक्षा के आपको एक सरकारी नौकरी मिले, वो भी एयरपोर्ट के अंदर, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। रोजाना इसी प्रकार नई भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एयरपोर्ट सीधी भर्ती 2022 के बारे में, जिसकी नई भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है। बिना परीक्षा के ये जो भर्ती है बिल्कुल सीधी भर्ती है और महिला और पुरुष सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। कक्षा दसवीं से कक्षा बारहवीं और ग्रेजुएट पास सभी अभ्यर्थी के लिए भर्ती है एयरपोर्ट के अंदर। दोस्तों आवेदन शुरू हो चुके हैं, इकतीस मार्च 2022 से पहले आपको आवेदन करना होगा। चलिए बाकी अन्य सभी जानकारी के लिए सीधा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। तो दोस्तों अधिक जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Sarkari Today News dot com पर। दोस्तों आज ही हमारी वेबसाइट पर जाएं और अप्लाई करें। आप चाहें तो गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ये जो भर्ती निकाली जा रही है एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से सीधी भर्ती है। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, हम आ चुके हैं सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Sarkari Today News dot com पर और आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए एयरपोर्ट की नई वैकेंसी की जानकारी लेकर आए हैं, जो कि एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से है। यहाँ पर जो पद है वो आप देख सकते हैं मैकेनिक इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स के पद यहाँ पर जारी किए गए हैं, जिसके लिए केवल आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। संपूर्ण भारत से सभी महिला और पुरुष अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया में आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी, सीधी भर्ती है और ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है। उम्र सीमा की बात करते हैं तो कम से कम अठारह वर्ष से अधिकतम जो है छब्बीस वर्ष है। आयु सीमा में छूट है सरकार के नियम अनुसार और आवेदन शुल्क जो है बिल्कुल फ्री है सभी अभ्यर्थियों के लिए। योग्यता की बात करते हैं तो केवल कक्षा दसवीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। कुल पदों की संख्या पांच है। आवेदन शुरू हो चुके हैं, as soon as possible last date है। ये रहा अप्लाई करने का लिंक नोटिफिकेशन के साथ। नोटिफिकेशन आपके सामने है, अधिक जानकारी के लिए चेकआउट कीजिएगा और आज इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।